Devoleena Bhattacharjee ने किया निकी तंबोली को चैलेंज। आखिरकार क्या कुछ कहा है और क्या चैलेंज दिया है, बताऊंगी आपको इस वीडियो में। नमस्कार, मैं स्निग्धा स्वागत करती हूं आप सभी का हमारे चैनल पर। आपको बता दें कि निकी तंबोली को Devoleena भट्टाचार्जी ने फाइनली ये चैलेंज किया है कि वो एक घंटे सभी को एंटरटेन करके दिखाए। ऐसे में आपको बता दें कि प्रेस फॉर entertainment का टास्क चल रहा है जिसमें दो कंटेस्टेंट्स आएंगे और ऐसे में पांच ग्रुप में कंटेस्टेंट्स को बांटा गया है दो दो में, और जो कंटेस्टेंट फाइनली बजट बजाएगा वो उसको मिलेगा एक घंटे पूरे मौका दर्शकों को लाइव एंटरटेन करने का। और ये वूट सेलेक्ट पर, जैसा मैंने आपको कल भी बताया था कि वूट सेलेक्ट पर ये लाइव अपॉर्चुनिटी है कि आप अपने बेस्ट एंटरटेनर को विनर बना सकते हैं। तो इस तरीके से ये एक अपॉर्चुनिटी और मौका मिला सभी को, जिसमें Devoleena ने फाइनली निकी तंबोली को कर दिया चैलेंज, जिसके बाद निकी तंबोली ने एक एक करके सभी कंटेस्टेंट्स के बारे में डिस्क्रिप्शंस दिया कि निकी तंबोली के अकॉर्डिंग क्या है उनकी फीलिंग्स। ऐसे में उन्होंने ये बताया कि रुबीना और अभिनव के साथ वो पहले ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं थी, लेकिन अब उनके साथ रहने के बाद पता चला कि वो बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल हैं उनके साथ। वहीं राहुल वैद्य पर उन्होंने ये कहा कि मैं राहुल वैद्य पर भरोसा करती थी उनकी दोस्ती पर, लेकिन अब नहीं करती हूँ। वहीं अली गोनी को लेकर उन्होंने अपनी फीलिंग्स को किया कन्फेस कि मैं अगर इनके साथ ज़्यादा दोस्ती बनाती तो शायद मैं इनके लिए फील करने लग जाती और ये मेरे गेम के ऊपर ज़्यादा असर करता, इस वजह से मैंने इनके साथ डिस्टेंस मेंटेन किया और इनसे दूरी ही बनाई रखी। और वहीं उन्होंने सोनाली फोगाट के लिए कहा कि सोनाली कुछ करती ही नहीं है, और इस तरीके से उन्होंने घर के हर एक एक कंटेस्टेंट को लेकर कुछ ना कुछ डिस्क्रिप्शंस दिए हैं। तो कुछ इस तरीके से निकी तंबोली ने एंटरटेन किया। साथ ही साथ गोपी बहू बनी Devoleena को उन्होंने जमकर वाट लगा दी है। कुछ इस तरीके से उन्होंने कोशिश की है ऑडियंस को एंटरटेन करने का। वेल गाइस, क्या बताइए आप कि क्या आप निकी तंबोली से हुए हैं एंटरटेन? क्या Devoleena ने जो निकी तंबोली को दिया है चैलेंज, क्या आपने निकी को किया है उसमें पास? कमेंट करके बताइए हमारे कमेंट सेक्शन में, क्या लगता है कौन बनेगा सबसे बड़ा एंटरटेनर, जरूर बताइएगा हमारे कमेंट सेक्शन में। तमाम बॉलीवुड और टीवी दुनिया से जुड़ी हर एक खबरों के लिए देखते रहिए हमारा चैनल।